Good morning friends, welcome to study with neelam. आज है 17 जून। 17 जून के सभी बेस्ट टॉप करंट अफेयर्स और पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन के साथ हम आज का लेक्चर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, international day of family remittance कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 जून को। ये विश्व में जितने भी प्रवासी लोग रहते हैं उनको सम्मान देने के लिए मनाया जाता है। उनका हमारे इकोनॉमी में, हर देश की इकोनॉमी में, हर देश के प्रवासियों का और विश्व की इकोनॉमी में प्रवासियों का जो योगदान है उसी के लिए ये डे मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 16 जून को। इस 2020 की थीम क्या रही? Building resilience in times of crisis. Building resilience in times of crisis, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप लोगों को मैं जून माह के सारे डे हैं वो कल की वीडियो में याद करवा चुकी हूँ। अब आप लोग मुझे बताएंगे कि 8 जून को कौन सा डे हम मनाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। कोरोना वायरस की परिस्थिति में किस देश से 100 उच्च प्रौद्योगिकी वेंटिलेटर भारत में लाए जाएंगे? तो ये लाए जाएंगे अमेरिका से। उच्च प्रौद्योगिकी का मतलब ये है कि वो हाईली क्वालिटेड होंगे, हाईली टेक्निक्ड होंगे, अच्छी गुणवत्ता के होंगे। तो ये हम किस देश से लेकर आ रहे हैं? अमेरिका से। अमेरिका की कैपिटल आपको पता है वॉशिंगटन डीसी, और यहाँ के जो आपको पीएम है, प्रेसिडेंट हैं, वो कौन है? डोनाल्ड ट्रंप हैं। बढ़ते हैं आगे। ओडिशा राज्य में इंटेक के अनुसार किस नदी पर 500 साल पुराना तथा 60 फीट डूबा हुआ मंदिर मिला है? तो ये मिला है महानदी में। किस नदी में? महानदी में। ये सभी नदियां ओडिशा राज्य की ही हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि कौन सी नदी किस राज्य की है, तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर बात करते हैं इस मंदिर की, तो ये कितने साल पुराना है? 500 साल पुराना है। किस नदी में मिला है? तो ये मिला है महानदी में। इंटेक की फुल फॉर्म क्या होती है? यहाँ पर इंटेक को देख लेते हैं। Indian, Indian National Trust of Art and Heritage, Indian National Trust of Art and Heritage, ये इसका फुल फॉर्म है, ध्यान रखिएगा। कहाँ मिला है? महानदी में, ओडिशा में। ओडिशा की बात आई है तो ओडिशा के पीएम को, सीएम कौन है भाई? ये हैं नवीन पटनायक।
गवर्नर कौन है यहाँ के? गवर्नर है गणेशी लाल। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल हैं। यहाँ पर लोकसभा की कितनी सीटें हैं? 21, राज्यसभा 10 और विधानसभा की सीटें हैं 147। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस आईआईटी द्वारा कोविड 19 के लिए कम लागत और एआई आधारित टेस्ट किट विकसित की गई है? यहाँ पर एआई आधारित का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के आधार पर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब होता है वह पद्धति जिसमें रोबोट, कोई मशीन मानव का स्थान पर काम कर रही हो, आर्टिफिशियल काम करती है वो। ओके, चलिए, तो ये इसका राइट आंसर होगा आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी हैदराबाद ने ये विकसित किया है एआई आधारित। ये टेस्ट 20 मिनट में ही अपनी रिपोर्ट दे देगा कोरोना वायरस से रिलेटेड। अब देख लेते हैं यहाँ पर आईआईटी मद्रास ने भी अभी किया था भाई, ये क्या कहा, कह रहा है इसने? स्टैंडिंग व्हील चेयर बनाई है देश की पहली स्टैंडिंग व्हील चेयर। किसने बनाई है? आईआईटी मद्रास द्वारा बनाई गई है। आईआईटी मद्रास ने ही स्वदेशी माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर, क्या नाम है उसका? शक्ति। ये क्वेश्चन आ चुका है भाई दिसंबर 2019 में, है ना, बैंक के एग्जाम में आया था कि शक्ति क्या है। तो ये स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर है, किस आईआईटी ने विकसित किया? आईआईटी मद्रास ने इसे विकसित किया है। और आईआईटी जो रुड़की है इसने क्या विकसित किया था? इन्होंने पोर्टेबल वेंटिलेटर प्राणवायु प्राणवायु विकसित किया था। पोर्टेबल का आपका पता ही है कि उसे मोड मतलब खोला या बंद किया जा सकता है ना, पोर्टेबल। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में खोजी गई मकड़ियों की एक नई प्रजाति का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है ग्रेटा थनबर्ग। नाम तो सुना ही होगा आप लोगों ने। ग्रेटा थनबर्ग कौन है? ये हैं स्वीडन की पर्यावरणविद, मतलब पर्यावरण कार्यकर्ता हैं ये स्वीडन की, है ना। तेरह साल की हैं और ये बहुत ज़्यादा फेमस रही हैं अपने पर्यावरण के प्रति जागरूकता के लिए। तो जो मकड़ी खोजी गई है उस मकड़ी का नाम क्या रखा गया है? उसका नाम रखा गया है थनबर्ग नोब। थनबर्ग नोब मकड़ी का नाम है। इस मकड़ी का खोज किसने की? ये जर्मनी के वैज्ञानिक हैं पीटर पीटर जेबर्ग ने।
पीटर जेवर्ग ने खोज की है इस मकड़ी की प्रजाति की, ठीक है। यहाँ ग्रेटा थनबर्ग की बात आई है तो भाई इन्हें टाइम्स मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया था 2020 में, है ना। Person of the year Time magazine पे याद रखिएगा, टाइम मैगजीन से रिलेटेड जो उसके पर्सन ऑफ द ईयर की लिस्ट में आते हैं क्वेश्चन आता ही आता है वहाँ से। अभी हाल ही में एक घोंघे की प्रजाति, घोंघा आप लोग समझते होंगे, घोंघे की प्रजाति का नाम भी ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर ही रखा गया था। क्या रखा गया था उसका नाम? क्रस्पेडोट्रोपीस ग्रेटा थनबर्ग, क्रेस्पेडोट्रोपीस ग्रेटा थनबर्ग। एक कीट का भी खोज की गई थी, कीट की खोज की गई थी, कीट का नाम भी इनके नाम पर ही रखा गया था, उसका नाम था नीलोपेड्रोस ग्रेटी। नीलोपेड्रोस ग्रेटी, कीट का नाम याद रखिएगा, नीलोप्रेस ग्रेटी, ये भी ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर ही रखा गया था। अब यहाँ पर बात आ रही है सचिन तेंदुलकर की, तो इनके नाम पर भी एक मकड़ी का नाम रखा गया था, मारिंगो सचिन तेंदुलकर। मारिंगो सचिन तेंदुलकर किसका नाम है? एक मकड़ी की प्रजाति का नाम है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। एम नेत्रा का नाम आप लोगों ने सुना होगा कि कोविड नाइन्टीन के चलते ये तमिलनाडु की थी, इनके पिता ने इनकी पढ़ाई के लिए पाँच लाख रुपए सेव करके रखे थे। तो इन्होंने क्या करा, उस अपने पिता को प्रेरित किया और उन पाँच लाख रुपए को गरीबों में, गरीबों की हेल्प के लिए वितरित करवा दिया जो कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे। तो इनको क्या किया गया है, U N A, U N A D A P ने क्या किया है, अपना गुडविल एम्बेसडर ऑफ पुअर नियुक्त किया है। गुडविल एम्बेसडर ऑफ पुअर नियुक्त किया है किनको, एम नेत्रा को, ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में देवेंद्र कुमार सिंह को किस संस्थान का निदेशक नियुक्त किया गया है? इन्हें निदेशक बनाया गया है देवेंद्र कुमार सिंह को सिडबी का। अगर आप लोग मेरे अर्थशास्त्र की सीरीज देख रहे होंगे तो उसमें मैंने आपको सिडबी के बारे में बताया था। सिडबी की स्थापना कब हुई थी? 1990 में हुई थी। सिडबी, सिडबी का फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म सुन लीजिए आप लोग यहाँ पर। फुल फॉर्म है small industries and development bank of India. Small industries development bank of India कब बना? 1990 में। हेडक्वार्टर कहाँ है सिडबी का? ये है लखनऊ में, लखनऊ यूपी में। इसके सीएमडी कौन है सिडबी के? सिडबी के सीएमडी, सीएमडी बने हैं, सीएमडी है इनके मोहम्मद मुस्तफ़ा, मोहम्मद मुस्तफ़ा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में सुरक्षा सैलरी अकाउंट सेवा किस बैंक के द्वारा और किस क्षेत्र के लिए प्रारंभ की गई है? किस बैंक के द्वारा प्रारंभ की गई है और किस क्षेत्र के लिए प्रारंभ की गई है? तो ये प्रारंभ की गई है एयरटेल पेमेंट बैंक के द्वारा। दूसरी चीज है, किस क्षेत्र के लिए प्रारंभ की गई है? M S M E M S M E sector के लिए ये प्रारंभ की गई है। इसमें क्या होगा कि जो M S M E sector है, इसमें कितने लोग, कितने लगभग यूनिट वो हैं आपकी यूनिट्स हैं, ये लगभग छः करोड़ यूनिट्स हैं देश में, है ना। लघु, मध्यम और मीडियम उद्योगों की जो इंडस्ट्रीज है वो छः करोड़ है और ये हमारी जीडीपी में उनतीस परसेंट की हिस्सेदारी रखती है देश की जीडीपी में। तो इसके लिए एयरटेल पेमेंट बैंक ने सुविधा दी है कि ये यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं और ये इनको इसमें अकाउंट में क्या है, जीरो बैलेंस पर भी इसमें ये अपने जो कर्मचारी हैं उनको पेमेंट की जा सकती है। किनको मिलेगी लेकिन ये सुविधा? जो M S M E company है उन्हीं को ये सुविधा देगा। कौन देगा? एयरटेल पेमेंट बैंक द्वारा दी जाएगी। ओके, ये कोटक महिंद्रा बैंक आया यहाँ पर, तो कोटक महिंद्रा बैंक के कौन है भाई? एमडी सीईओ उदय कोटक है। अभी ये हाल ही में चर्चा में रहे थे, क्यों रहे थे? ये बने थे सीआईआई के अध्यक्ष, कन्फेडेंट कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज के बने थे। एक और चीज़ याद रखिएगा कोटक महिंद्रा बैंक से, इन्होंने हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक ने वीडियो केवाईसी की है। वीडियो कॉलिंग के थ्रू ये आपको वीडियो कॉल करेंगे मोबाइल पर, दो से तीन मिनट की आपकी वीडियो बनाई जाएगी, उसे क्या कहा गया? वीडियो केवाईसी। तो ये पहली बार किसने की है? कोटक महिंद्रा बैंक ने। कल ही पढ़ाया था मैंने आपको आईसीआईसीआई बैंक, इन्होंने क्या कहा था, क्या लेकर आए थे ये? फ्लेक्सी कैश योजना लेकर आए थे, फ्लेक्सी कैश योजना। ओके, बढ़ते हैं आगे। हाल ही में जी किशन रेड्डी द्वारा, ये केंद्रीय राज्य मंत्री हैं हमारे, जी किशन रेड्डी द्वारा जर्मी बैन डिवाइस को लॉन्च किया गया है। तो ये किस लिए है जर्मी बैन? भाई ये है रोगाणुनाशक, है ना। ये 99.9% सतह और वायु पर, सतह पर और वायु में, हवा में जो भी कीटाणु है उनको कितने परसेंट तक मारने का काम करती है? 99.9% का ये काम करेगी। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपको इस वीडियो की, इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल study with neelam को ज्वाइन कर सकते हैं। Facebook पर मैं हूँ और इंस्टा पर भी study with neelam के नाम से ही पेज बना हुआ है। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान पुलिस द्वारा चलाया जा रहा ऑपरेशन डेजर्ट का उद्देश्य क्या है?
इसका उद्देश्य चाइना पाकिस्तान के जासूसों को पकड़ना। आपने सुना होगा अभी जो सेना के जो रक्षा उपकरण है उसी क्षेत्र के दो लोग थे, एक संविदा पर थे और एक वहीं के कर्मचारी थे। ये दोनों पाकिस्तान के लिए और चाइना के लिए जासूसी करते थे। इन दोनों को पकड़ा गया। कौन चला रही है ये प्रोग्राम? राजस्थान पुलिस चला रही है। ये भारत के खिलाफ जो जासूसी कर रहे हैं चाइना की और पाकिस्तान की, उन जासूसों को पकड़ने के लिए चलाया जा रहा है। ध्यान रखिएगा इसे अच्छे से। यहाँ के राजस्थान के सीएम कौन है? अशोक गहलोत है। ठीक है, कैपिटल क्या है? पिंक सिटी जयपुर है। कैपिटल क्या है? पिंक सिटी जयपुर है। और यहाँ के सीएम आपको पता है अशोक गहलोत, और राज्यपाल कौन है? कालराज मिश्र। कालराज मिश्र क्या है? राज्यपाल हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वालिटी एनजेड कुलनरी कप 2020 किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये दिया जाता है पकवान कला के क्षेत्र में। ठीक है, तो ये किससे मिला है भाई हाल ही में? अंगद सिंह राणा को मिला है। अंगद सिंह राणा को ये कप मिला है, इन्होंने ये जीता है। ये न्यूजीलैंड द्वारा वर्चुअली प्रोग्राम चलाया गया था, कंपटीशन चलाया गया था। उस कंपटीशन में कौन जीते हैं भारत से? अंगद सिंह राणा जीते हैं। ये एक सेफ है, है ना, सेफ समझते हो, जो खाना बनाते हैं। और इन्हें इन्होंने हाल ही में सी फूड चैलेंज कप भी जीता था। सी फूड चैलेंज कप, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले सेक्शन की तरफ। हमारा सेक्शन है ये पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन। इसमें हम पॉइंट टू पॉइंट सीधे क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में ही पढ़ते हैं। ठीक है, इसे आप क्वेश्चन बना के भी पढ़ सकते हैं और डायरेक्ट आंसर के बेस पे भी पढ़ सकते हैं। देखिए, आईडीबीआई बैंक के डायरेक्टर कौन बने हैं? अंशुमान शर्मा बने हैं, है ना। ये सब हाल ही की घटनाएं हैं। मनोज आहूजा सीबीएसई के अध्यक्ष नियुक्त किए गए। मनोज आहूजा सीबीएसई के अध्यक्ष नियुक्त किए गए। जानवी फूकन फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी है जानवी फूकन। धीरूभाई अंबानी सोलर पार्क किस राज्य में है? जैसलमेर राजस्थान में है ये। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है। सबसे पहले पंचायती राज्य व्यवस्था प्रारंभ करने वाला राज्य राजस्थान हुआ था। भारत के खारे पानी की सबसे बड़ी आंतरिक झील कौन सी है? सांभर झील कहाँ पर है? राजस्थान में। लोनार झील अभी हाल ही में चर्चा में रही थी, इसका पानी कैसा हो गया था? गुलाबी हो गया था। कहाँ पर है ये? महाराष्ट्र में है। राजस्थान का राजकीय पशु क्या है? दो पशु हैं राष्ट्रीय, राजकीय इनका चिंकारा और ऊंट दोनों हैं। राजस्थान का राजकीय पक्षी क्या है? गोडावण या फिर इसे कहेंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। राजस्थान का राजकीय फूल क्या है? रोहिड़ा है। राजकीय वृक्ष क्या है? खेजड़ी है। नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, ये फुल फॉर्म याद रखिएगा आप, फुल फॉर्म भी पूछी जाती है एग्जाम्स में। नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स फंड ट्रांसफर की सुविधा देने वाला देश का पहला बैंक कौन सा है? एयरटेल पेमेंट बैंक है।
प्रवासी राहत मित्र ऐप उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। तेलंगाना के मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जीआई टैग से आपके एग्जाम्स में एक क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, तो इन्हें अच्छे से याद करते हुए चलिए। जीआई तेलंगाना के तेलिया रोमाल को जीआई टैग प्रदान किया गया है। ता से तेलंगाना, ता से तेलिया, ओके, ये आप नहीं भूलेंगे। हाल ही में झारखंड की सोहराई खोबर पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। अब यहाँ से याद रखिए, इसको याद रखने का तरीका, झारखंड, झारखंड की सोहराई खोबर पेंटिंग, झारखंड के लोग सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, पेंटिंग करते हैं। कौन सी पेंटिंग करते हैं, सोहराई खोबर पेंटिंग करते हैं, इसीलिए इसे क्या दिया गया, जीआई टैग दिया गया। ये सिर्फ मैं आपको याद कराने के लिए बता रही हूँ, बाकी आप अगर सीधे सीधे याद कर सकते हैं तो वो भी अच्छा तरीका है। ओके, मणिपुर राज्य के काले चावल को जीआई टैग दिया गया। ये बहुत ही पौष्टिक होते हैं और किस राज्य में होते हैं ये काले चावल, मणिपुर में होते हैं, इसीलिए मणिपुर के लोगों का दिमाग तेज होता है। कौन सा चावल खाकर, काले चावल खाकर, ठीक है, इस तरीके से इसे याद कर सकते हैं। फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ज्यूरिख में है। कहाँ है, ज्यूरिख। ज्यूरिख कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड में है। गूगल पे इंडिया की सीईओ कौन है, शिखा शर्मा है। गूगल पे इंडिया की सीईओ शिखा शर्मा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वही वित्त आयोग का प्रावधान, अनुच्छेद 280 में है वित्त आयोग का प्रावधान। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, ये जीके का क्वेश्चन है भाई, आता ही आता है। आप किसी ना किसी एग्जाम्स में या आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर लगा रहे होंगे, अगर अपने एग्जाम्स में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, रेलवे, एसएससी, पीएससी, व्यापम, बैंक, आप सबसे अच्छा तरीका है कि आप जो लास्ट टेन इयर्स के पेपर हैं उन्हें उठाइए और उन्हें लगाइए। इससे दो चीज़ों का फ़ायदा होगा आपको। आपको पहले पता चलेगा कि आपको किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस पता चलेंगे, और दूसरी चीज़ आपको पढ़ना क्या है। देखिए आज आपके पास मटेरियल की भरमार है, बुक्स की भरमार है, नोट्स की भरमार है, लेकिन हमें क्या छोड़ना है ये तैयारी के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। जो क्या छोड़ कर पढ़ता है, मतलब छोड़ दो, है ना, कि क्या पढ़ना है वो उस पर फोकस करो। ऐसा नहीं करना है कि हमें सब पढ़ना है। शुरू से शुरू करते हैं, पूरा जी के पढ़ लिया, पूरा ये वो सब सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। तो भाई सिलेक्शन किसका होता है, स्मार्ट तरीका अपनाना पड़ेगा आपको। लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर लाइए दस साल के, उन्हें सॉल्व कीजिए। आपके दिमाग में अगर आपने दस साल के क्वेश्चन पेपर कर लिए तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि क्वेश्चन का टाइप क्या होगा, और फिर उसके बाद आप जो भी क्वेश्चन देखेंगे आप उसी टाइप से सोचेंगे कि इसको कैसे किससे और किस किस तरीके से पूछा जा सकता है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल, कनाडा में। राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे कब सेलिब्रेट करते हैं? छः अप्रैल को। और राष्ट्र नेशनल स्पोर्ट्स डे उनतीस अगस्त को। किसकी याद में? मेजर ध्यानचंद। किस खेल से संबंधित थे मेजर ध्यानचंद? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताएँगे। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना के वर्ष में मनाया जाता है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? कौन है मतलब एन के सिंह है है ना? वर्तमान में कौन सा वित्त आयोग चल रहा है? पंद्रहवां वित्त आयोग। इसकी सिफारिशें किस वर्ष से किस वर्ष तक के लिए होंगी? 2020 से 2025 तक के लिए होंगी। फिर अगला सोलहवां वित्त आयोग नियुक्त किया जाएगा। तो फ्रेंड, ये था आज का करंट अफेयर्स और स्टेटिक पॉइंट सेक्शन। आपको कैसा लगा? प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए।